हर हर महादेब नमस्कार दोस्तों अब सभी का हमारे भक्ती एंड फन वीडियो चैनल मस्वागत है आज मैं आप लोगों को शावण मास महातम में आठवा अध्याय सुनाने जा रही हूँ इश्वर बोले है सनतकुमार अब मैं समस्पापों का नाश करने वाले बुद्ध गुरु व्रत का वनन करूंगा जिसे श्रदापूर्वकर करके मनुष्य परम सिध्धी प्राप्त करता है ब्रह्माजी ने चद्रमा को ब्रामनों के राजा के रूप में अविश्यक्त किया किसी समय उसने रूप तथा योवण से संपन द्वारा नामक गुरु पत्नी को देखा उसकी रूप संपदा से मुईत होकर वह काम के वशी भूद हो गया और उसे उसने अपने घर में रख लिया इस प्राकार बहुत दिन बीतने पर उसे बुद्ध नामक एक पुत्र हुआ जो पुद्धिमान, सौंदर्य शाली तथा सभी शुप लक्षणों से युक्त था गुरू ब्रस्पती को ग्याथ हुआ कि तारा चंद्रमा के घर में स्तित है तब उन्होंने चंद्रमा से कहा कि मेरी पतनी को वापिस कर दो अनिक तरह से समझाने पर भी जब चंद्रमा ने तारा को वापिस नहीं किया तब रस्पतिन ने देवताओं की शभा में जाकर देवराज इंद्र को यह वरतांत बताया और कहा हे शुक्र आप देवताओं की राजा है अतहा अपनी आगया से आप उसे दिलाए अन्य था उस चंद्रमा के द्वारा किया गया पाप आपको ही नियसंदे लगेगा क्योंकि सास्र निर्णाय के अनुसार प्रजा के द्वारा किये गए पाप को राजा भूगता है पुराण में भी ऐसा कहा गया है कि दुर्बल का बल राजा होता है गुरू का यह वच्चन सुनकर चंद्रमा ने कहा मैं आपकी आगया से तारा को तो दे दूँगा किन्तो इस पुत्र को नहीं दूँगा सास्र के अनुसार विचार करके देवताओं ने उस बुद्ध को चंद्रमा को दे दिया इसके बाद गुरू को उदास देखकर देवताओं ने उन दोनों को वर प्रदान किया हे चंद्र अब तुम घर जाओ यह तुम्हारा भी पुत्र है और ब्रस्पति का भी है यह तुम्हारा पुत्र ग्रहों में प्रतिस्टिट होगा हे सुराचारे आप यह दूसरा भी शुव वर ग्रहन कीजिए कि जो पुद्धिवान व्यक्ति आप दोनों वुद्ध गुरू का व्रत मिलाकर करेगा उसकी संपूर्ण सिध्धी होगी यह सत्य है इसमें संध्यर नहीं है शंकर जी के लिए अत्यन प्रिया इस श्रावन मास के आने पर जो लोग बुद्धवार तथा प्रस्पतिवार को पूजन व्रत करेंगे उन्हें सिध्धी प्राप्त होगी इस व्रत में दही तथा भात का निविध व्रत सिध्धी में मूल हितु है स्थान भेद से आप दोनों की मूर्ति लिखकर पूजन करने से भिन भिन भल प्राप्त होता है कोई हिंडोले के उपरी स्थान पर आप दोनों की मूर्ति लिखकर पूजन करे तो वह सर्वभून संपन तथा दिरगायो पुत्र प्राप्त करेगा यदि मनुश्य कोशागर में मूर्ती को लिख कर पूजन करता है तो उसके कोश बढ़ते हैं और वे कभी शय को प्राप्त नहीं होते इसी प्रकार पाकालिया में पूजन करने से पाक ब्रद्धी और देवाले में पूजन करने से उनकी कृफ़ा प्राप्त होती है शयागार में लिखकर पूजन करने से इस्तरी का व्योग कभी नहीं होता है धायागार में लिखकर पूजन करने से धानने की व्रिद्धी होती है इस प्रकार मनुश्य उन-उन फलों को प्राप्त करता है इस प्रका साथ वर्ष तक करने के बाद उध्यापन करना चाहिए। स्वैम भी भुजन करना चाहिए। इस विधी से साथ वर्ष तक करने पर मनुष्य सभी मनुरथों को प्राप्त कर लेता है। जो इसे विध्या की कामना से करता है वह वेद वसात्र के अर्थों को जाने वाला हो जाता है। बुद बुद्धी प्रदान करते हैं और गुरु ब्रस्पतिक गुरुता प्रदान करते हैं। सनतकुमार बोले है भगवन आपने जो यह कहा है इस अवसर पर मामा तथा भांजे को भोजन करना चाहिए यह दी बताने योगे हो तो इसका कारण बताईए है। सनतकुमार पूरुकाल में अत्यन दीन तथा दरिद्र कुई दो ब्रामन थे। यह दोनों मामा भांजे थे। उदार पुत्री है तो परिश्णपूर्वक ब्रामन करते हुए वे दोनों किसी नगर में अन मांगने के लिए गए थे। उन्हों ने घर-घर में शामन मास में प्रतिक वार को उस वार का व्रत होते हुए देखा किन्तु कहीं भी बुद्ध गुरु का व्रत नहीं देखा। रात्री में उन्हें स्वपन में इस व्रत की विधी रस्टों गोचर हो गई इसके बाद उन्होंने उसकी विधी के अनुसार व्रत को किया जिससे उन्होंने अपार संपरा प्राप्त की प्रती दिन उनकी संपती बढ़ने लगी और सभी लोगों को ग्याद भी हो गया इस प शुब व्रत को करे उसे व्रत की समाप्ती पर मामा तथा भांजे को प्रत्न पूर्वक भुजन कराना चाहिए इस व्रत के प्रभाव से उसे सभी कामनौ की परम सिध्धी हो जाती है और अंत में चंद्र सूर्य पर्यंत उसका हमारे लोक में वास होता है इस प्रकार श्री सक पुरान के अंतरगत इश्वर सनत कुमार सनवाद में श्रवन मास महतमय में बुद्ध गुरु व्रत कथन नामक आठवा अध्य है पून हुआ धन्यवाद